सो गाइस, तो पार्ट पार्ट वन में आपने देखा कि किस तरह से हमने आपको बताया कि सीट कितने प्रकार की होती है, वायर कौन सी हम यूज करने वाले हैं। और इसके बाद दोस्तों हमने आपको दिखाया कि किस तरह से हम स्विच सॉकेट को मॉड्यूलर प्लेट में फंसाते हैं और किस तरह से हम बोर्ड की वायरिंग करते हैं। हमने आपको पार्ट वन में ये भी बताया और आपने देखा कि किस तरह से हमने वायरिंग की है और दोस्तों किस तरह से हम इसकी वायरिंग की है, ए टू जेड जानकारी हमने पार्ट वन में आपको दी है। इसके अगले पार्ट में दोस्तों हम आपको दिखाने वाले हैं कि किस तरह से हम वायर खींचते हैं। इसके बाद दोस्तों आगे के पार्ट में हम आपको दिखाने वाले हैं। तो दोस्तों पार्ट वन में हमने आपको दिखाया था कि किस तरह से हमने बोर्ड वायरिंग की थी, किस तरह से हमें फिटिंग करनी है। आज की इस वीडियो में दोस्तों हम आपको दिखाने वाले हैं कि यहाँ पे हमें किस तरह से सिक्स मॉड्यूलर बोर्ड के लिए वायर खींचना है और किस तरह से स्विच सॉकेट की जो हमने प्लेट बनाई थी उस बोर्ड को किस तरह से हमें यहाँ पे बिठाना है। इसके पीछे ही दोस्तों हमारा एक और बोर्ड है, वो है हमारा फोर मॉड्यूलर का। तो दोस्तों यहाँ पे हम टोटल दो सिक्स वे और एक फोर वे का यूज़ करने वाले हैं। ये जो बोर्ड है वो सिक्स वे का, सॉरी फोर वे का है। तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले हम सिक्स वे के बोर्ड से स्टार्ट करेंगे। एक न्यूट्रल का वायर है, एक फेस का वायर है, दोनों वायर रेड कलर के हैं, इस कलर पे आप मत जाइए। तो यहाँ से हम वायर को डालेंगे और दोस्तों यह वायर हमारा दूसरे बोर्ड में निकलेगा जो कि हमारे ठीक इसके ठीक सामने है सिक्स वे का बोर्ड। तो यहाँ से हम वायर को डालेंगे और हमारा इस वाले बोर्ड में निकलेगा यहाँ से। तो हम वायर को वहाँ से डाल रहे हैं और हमारा ये वायर यहाँ पे आके निकलेगा। जो दोस्तों हम दो वायर डालते हैं, हमारा रूट सीधा है तो हमारा बिना स्टील वायर के और स्प्रिंग वायर के वायर आ जाता है बहुत ही ईजिली। अगर दोस्तों रूट सीधा है, अगर इसमें एक दो या बैंड होते हैं तो हमको या तो स्टील वायर डालना पड़ता है या स्प्रिंग वायर। तो आप देख सकते हैं हमारा ये वायर भी वेरी ईजी तरीके से आ चुका है। वायर आने के बाद यहीं से हम फोर मॉड्यूलर के लिए लूप कर देंगे। तो यहाँ से हम वायर को डालेंगे और इस तरह से हमारा वायर इधर साइड, जो हमारा वायर की साइड फोर वे का बोर्ड है, उसमें हम या तो अपना पंखा वगैरह चला सकते हैं या एक्सटेंशन कॉर्ड के थ्रू हम वायर को आगे के लिए ले जा सकते हैं। तो इसीलिए पार्टी ने ये बोर्ड लगवाया है। तो यहाँ पे हमने इस तरह से ये वायर डाल दी है और यहाँ से ही हम इस बोर्ड के लिए दो वायर निकाल देंगे, एक न्यूट्रल का होगा, एक फेस का होगा। तो सबसे पहले हम इस वायर में एक गांठ लगा देंगे जिससे हमारा रिवर्स नहीं खींचे और हम इधर से ही काम के काम को पूरा करते हुए चलेंगे। तो यहाँ पे हमें फोर वे का लगाना है जिसमें हमारे दो सॉकेट होंगे, यानी कि चार वे मॉड्यूलर बोर्ड में हमारे दो सॉकेट लग सकते हैं या चार स्विच लग सकते हैं। तो सबसे पहले हमको क्या करना है, वायर को छील लेना है और ट्विस्टेड टाइप कर लेना है। ट्विस्टेड टाइप करने के लिए जो हमने बोर्ड में वायरिंग की थी, जिसमें हमने एक सॉकेट में कनेक्शन पहले ही कर दिया था और दो वायर निकालनी थी न्यूट्रल और फेस का। तो ये हमने जो हमारा वायर से न्यूट्रल और फेस आया है, हमने आपको बताया था कि किस तरह से हमें ऐड करना है। तो ये हमने सिंपली इसमें ट्विस्टेड कर दिया है। जो दूसरे सॉकेट का न्यूट्रल और फेस का यानी कि एल और एन का पॉइंट होता है, इसमें हमें दोनों जो हमने अभी ट्विस्टेड किया है उन दोनों को कस देंगे वेरी इजी तरीके से। तो मैं वीडियो को फास्ट कर देता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से मैंने कसा है। तो मैंने वीडियो फॉरवर्ड कर दिया है, फास्ट फॉरवर्ड, और हमने ये कनेक्शन कर देंगे इसमें। तो जो हमारा कनेक्शन होगा वो वेरी इजी तरीके से होगा और इसमें कोई ज़्यादा हार्ड कनेक्शन नहीं है दोस्तों, आप इसको अच्छे से कर सकते हैं क्योंकि न्यूट्रल और फेस का ही कनेक्शन इसमें हमें करना है। तो ये हमारा कनेक्शन हो चुका है वेरी इजी तरीके से। यहाँ पे दोस्तों आपको एक बात का ध्यान रखना है, जो इसके साथ प्लेट के साथ जो पेच आते हैं वो बहुत ही बेकार होते हैं, हम उनको यूज नहीं करते हैं। तो हमेशा आपको जो ब्लैक वाला पेच आता है वो वही यूज करना है, डेढ़ इंची का। यह पेच बहुत ही आसान होता है कसना और खोलना। दोस्तों इस प्लेट के साथ जो पेच आते हैं बहुत ही बेकार होते हैं, एक बार कस जाते हैं तो दोबारा खुलते नहीं हैं। तो इस तरह से इसका प्लेट भी लगा देंगे और ऊपर का कवर भी लगा देंगे। तो हमारा फोर मॉडुलर बोर्ड कुछ इस तरह से दिखता है। इसके बाद दोस्तों हम इसको अच्छे से बिठा देंगे और ये हमारा बहुत ही सुंदर लग रहा है, आप देख सकते हैं। तो हमारा एक वायरिंग कंप्लीट हुआ, यानी कि फोर वे का कंप्लीट हुआ। इसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि सिक्स वे प्लेट में कनेक्शन कैसे करते हैं और किस तरह से हम वायर जो हमारी आई है उस तरह को उसको किस तरह से करते हैं कनेक्शन। तो हमारा यहाँ पे एक वायर इनपुट है और एक वायर हमारा वो है दोस्तों जो हमारा फोर वे की तरफ से आया है बोर्ड की तरफ से। तो हमारे टोटल चार वायर हो गए। तो हमको क्या करना है, दो दो वायर को आपस में ट्विस्टेड कर देना है क्योंकि लूपिंग करना है। और हमारा एक वायर इसमें से जो हमने लूप किया था वह उसको लगाना है और एक हमारा सॉकेट की तरफ से वायर आ रहा है उसको हमें लूप करना है। तो सबसे पहले हम स्विच वाले को करेंगे। तो यहाँ पर न्यूट्रल फेस का कोई ध्यान नहीं रखना है क्योंकि यहाँ पे इन्वर्टर का वायर नहीं हो रहा है, तो आप कोई सा वायर किसी में भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी क्योंकि यहाँ पे जो वायर कनेक्शन हो रहा है वो न्यूट्रल और फेस का ही हो रहा है। अगर यहाँ पर न्यूट्रल का वायर होता, सॉरी इन्वर्टर का वायर होता तो हमको यहाँ पे ख्याल रखना होता है न्यूट्रल और फेस का। तो सबसे पहले हमने एक वायर को अटैच किया है जो हमारा स्विच की तरफ से आ रहा था, तो दूसरे स्विच की तरफ हमने तीन वायर को ट्विस्टेड किया है और इस स्विच में हम डाल देंगे। और स्विच में डालने के बाद दोस्तों इसको फुल टाइट करेंगे, लूज बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए, इस बात का आपको ध्यान में रखना है। अगर दोस्तों लूज होगा तो स्पार्क होगा और स्पार्क होकर स्विच जल जाएगा और ख़राब हो जाएगा। तो हमारा एक कनेक्शन हो चुका है। अब हमें दोनों वायर लेना है और इसके साथ हमें न्यूट्रल का वायर करना है। तो ये हमें पक्की पता नहीं है कि ये हमारा न्यूट्रल का ही वायर है, बट हमें ये सॉकेट में कसना है। जो सॉकेट का न्यूट्रल वाला हमारा पॉइंट बचा है उसमें करना है। जब भी दोस्तों हम इस घर में वायरिंग करेंगे, यानी कि प्रॉपर वायर खींचेंगे इन्वर्टर की वायरिंग के साथ, तब हम इसको चेंज कर देंगे यहाँ से, क्योंकि यहाँ पे न्यूट्रल फेस का भी पता नहीं है कि कौन से में न्यूट्रल फेस आए। स्विच में भी न्यूट्रल आ सकता है, सॉकेट के एन वाले में भी न्यूट्रल आ सकता है, तो अभी पक्की पता नहीं है। जब भी जब हम इसमें वायर खींचेंगे तो हम इन सभी को चेक कर लेंगे और अच्छे से वायरिंग कर देंगे, क्योंकि हमारा एन में एन ही आए और एल में एन ही। अब दोस्तों हमें दूसरे सिक्स वे के लिए वायर डाल रहे हैं, यानी कि जो एम सी बी बॉक्स है हमारा सिक्स वे की तरफ निकलेगा। और दोस्तों दो वायर पहले से इस बोर्ड में है, वो वायर हमारी सिक्स वे के जो हमने अभी वायरिंग आपको दिखाया था उसकी तरफ से आ रही हैं। तो यहाँ पे भी सेम वायरिंग करनी है हमें, तीन वायर को हमें एक साथ ट्विस्टेड करना है इस तरह से। और ट्विस्टेड करने के बाद दोस्तों ये तीन वायर हमें सॉकेट के एन वाले में डाल देनी है सिंपली। तो ट्विस्टेड करने के बाद सॉकेट का एन वाला पॉइंट होता है उसमें डाल देनी है, क्योंकि हमें ये न्यूट्रल का वायर बनाना है। तो इससे हमें पक्का पता नहीं है कि न्यूट्रल कौन सा है और फेस कौन सा है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने आपको पहले ही बताया यहाँ पे इन्वर्टर का कनेक्शन नहीं हो रहा है। अगर इन्वर्टर का कनेक्शन होता तो यहाँ पर न्यूट्रल फेस का ध्यान रखा जाता।
तब ये वाला मेथड हमारा काम नहीं करता, इस बात को आप ध्यान में रखें। अब हमारे दो वायर बचे हैं, तो दोनों वायर हम फेस में यूज करने वाले हैं। तो जो ये लूपिंग लाइन है तो एक एक स्विच के नीचे वाले टर्मिनल में हमें एक एक वायर को कनेक्ट कर देना है। वैसे अगर हम इसको ट्विस्टेड करके भी कनेक्ट करते हैं तो बात एक ही थी, बट हमें ज़्यादा वायर ना हो जाए इसीलिए हम एक एक वायर को एक एक स्विच के नीचे वाले टर्मिनल में कनेक्ट कर देंगे। तो यह वाला पॉइंट भी हमारा कंप्लीट हो जाएगा वेरी ईजी तरीके से। अब दोस्तों हमें सिंपली एक वायर हमने कस दिया है तो हम अब दूसरा वायर भी कस देंगे। उम्मीद करते हैं दोस्तों आज की ये वीडियो आपको अच्छे से समझ में आई है और इसका पार्ट वन भी समझ में आया है और ये वाला पार्ट भी आपको समझ में आया है। इसके बाद दोस्तों मैं आपको दिखाऊंगा जो हमारी नेक्स्ट वीडियो आएगी उसमें मैं आपको बताऊंगा किस तरह से हम इन्वर्टर को इंस्टॉलेशन कर सकते हैं वेरी इजी तरीके से, और सिंपल वे में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से हम इन्वर्टर को कनेक्शन करते हैं सिंगल बैटरी वाला। तो दोस्तों ये हमने कनेक्शन कंप्लीट कर दिया है। अब इसको हमें सिंपली इस बोर्ड को कस देना है, इस तरह से प्लेट रखनी है और इसमें भी दो स्क्रू कसने की जगह होती है। जो हमारा मॉड्यूलर प्लेट आता है उसमें दो स्क्रू ही कसे जाते हैं। अगर दोस्तों इसको हम विदाउट मॉड्यूलर बॉक्स की सीट बॉक्स पर कसते तो हमें चार स्क्रू कसने पड़ते। तो दोस्तों इसको सिंपली कस देना है, इस तरह से हमें रख लेना है। जो एक्स्ट्रा वायर दिख रही है उसको हमें अंदर कर देना है जिससे हमारा ये अच्छे से प्लेट बैठे। और ये कसने के बाद दोस्तों बड़ी बहुत ही अच्छा लगता है और शानदार लगता है। तो ये हमने कस दिया है, इसके ऊपर का कवर भी हम कस देंगे। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आज की वीडियो आपको समझ में आई है। अगर दोस्तों वीडियो समझ में आई तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आने, आगे आने वाली वीडियो को देखने के लिए बेल के आइकन को भी प्रेस कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको हमारा चैनल पसंद आता है और हमारा हमारे द्वारा बनाई हुई वीडियो आपको पसंद आती है तो चैनल को अभी से सब्सक्राइब रख सकते हैं। फ्यूचर में आने वाली बहुत सारी वीडियो आपको देखने को मिलेंगी। तो दोस्तों ये हमारा प्लेट भी कस चुका है और हमने वायरिंग भी कर दी है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वायरिंग आपको समझ में आई है। तो वायरिंग होने के बाद दोस्तों कुछ इस तरह से हमने वायरिंग किया है, यहाँ पे देख सकते हैं हम। सबसे पहले हमने स्टार्ट कहाँ से किया था, एमसीबी बॉक्स से दो वायर को डाला था सिक्स बी में। यहाँ पे हमने लूपिंग कनेक्शन किया है और इससे अगले वाले बोर्ड के लिए हमने वायर डाल दिया है। यहाँ से हमारा लूपिंग होने के बाद दो वायर सीधा इस वाले बोर्ड में आई हैं और यहाँ भी हमने लूपिंग किया है। और लूपिंग होने के बाद दोस्तों इस दो वायर हमारी सीधी फोर वे बोर्ड में चली गई हैं, जो हमारा कुछ इस तरह से दिख रहा है। तो इस तरह से इसका कनेक्शन हुआ है। उम्मीद करते हैं आपको कनेक्शन समझ में आया और वायरिंग भी समझ में आई होगी।